बरसों बरस मनाया रब नू तब ये किस्मत मानी, अपने आंगन में भी आई परियों की एक रानी। प्यारी सी मुस्कान है उसकी और है भोली भाली। Nanhi Si kali meri ladli, Nanhi Si kali meri ladli, Nanhi Si kali meri ladli.
रंग बिखर जाते हैं इसके एक मुस्कान से घर में, कुछ हो जाए इसे तो सारे डूबे रहे फिकर में। आंखों में उसकी है चमक हर पहर शरारत वाली। Nanhi Si kali meri ladli, Nanhi Si kali meri ladli,
Nanhi Si kali meri ladli.
उस लड़के ने कोई भी होशियारी की ना तो मैंने उसे छोड़ना नहीं है।
अच्छा मुझे ये तो बता दो कि गुल्लू तो नॉर्मल है ना?
नहीं, पर don't worry, हम मिलकर बात करेंगे।
सीम्स गुड्डी तो ठीक है ना?
मैं तो इन सब चक्करों में पड़ना ही नहीं चाहती थी, पता नहीं कैसे पड़ गई मैं।
बहुत प्यार करती है ना सूर्या को। जा, मैंने आज तुझे अपनी सौ से आज़ाद किया।
अब देखिए आगे।
सूर्या, ये गुल्लू ऐसा कैसे कर सकता है? खुद किसी लड़की को प्यार करता है तो ठीक है, अगर उसकी बहन किसी को चाहने लगती है तो उसे बिल्कुल मंजूर नहीं है।
ये गुल्लू की सोच का नहीं, हमारे समाज की सोच का दोष है। किसी परिवार में अगर एक लड़के को किसी भी लड़की से प्यार हो जाए ना तो उन्हें कोई प्रॉब्लम नहीं होती, लेकिन अगर उसी परिवार की लड़की को किसी लड़के से प्यार हो जाए तो वो उसी लड़की को हिकारत की नज़र से देखता है। अभी हमारे समाज का डबल स्टैंडर्ड्स नहीं है तो और क्या है।
सूर्या, गुड्डी तो मुझसे नाराज नहीं होगी ना?
बिल्कुल नहीं, मैं गुड्डी से इस बारे में बात करूँगा और मुझे लगता है कि टाइम के साथ गुल्लू भी मेरे और गुड्डी की जेन्युइन फीलिंग्स को समझ ही जाएगा।
सूर्या, गुल्लू का फोन है।
बात करो, बात करो।
हाँ गुल्लू।
सिम्स, मैंने गुड्डी को अपनी सौ से आज़ाद कर दिया।
क्या? Thank you Gullu, thank you so much.
लेकिन सिम्स, तुम्हें एक बात की गारंटी लेनी होगी कि गुड्डी कोई भी ऐसा कदम नहीं उठाएगी जिससे मेरे परिवार के नाम पर कोई आँच आए।
गुल्लू, मैं फुल गारंटी देती हूँ, मेरी 100% गारंटी है कि गुड्डी कोई भी ऐसा काम नहीं करेगी जिससे उसके परिवार का सर नीचा हो।
गुल्लू, तुम सुन रहे हो ना?
सिम्स, तुम खुश हो ना अब?
हाँ गुल्लू, मैं बहुत खुश हूँ।
अब तुम मुझसे नाराज तो नहीं हो ना सिम्स?
नहीं, बिल्कुल भी नहीं।
Thank you, thank you Sims. Good night.
Good night Gullu. Surya, <laughs> Gullu ने अपनी कसम वापस ले ली है, अब गुड्डी आजाद है।
Thanks Seems, ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है।
सूर्या, गुड्डी को फोन करें?
बहुत लेट हो गया है, मेरे ख्याल से वो सो गई होगी।
अरे बुद्धू, इस वक्त तो खुशी के मारे उसकी नींद उड़ गई होगी। बेचारी सारी रात यही इंतजार करेगी कि कब सुबह हो और कब मैं अपने सूर्या से मिलूं। क्यों लगाऊं phone?
At your own risk and responsibility, okay?
आय हाय, मार दिया पापड़ वाले ने। <laughs>
हाँ सीम्स,
कॉन्ग्रेचुलेशंस गुड्डी।
तो खबर तेरे तक पहुंच गई?
ओए, खबर तो बहुत आगे तक पहुंच गई है, ले बात कर।
किससे?
Hello Guddi, congratulations.
Thanks.
तुम खुश हो ना?
हाँ।
मैं भी बहुत खुश हूँ। तो कल कॉलेज में मिलते हैं।
हाँ,
Good night.
Good night.
Thank you Seems, thank you so much. ये सब तुम्हारी वजह से मुमकिन हुआ।
Nanhi Si kali meri ladli.
ओए महारानी, ऐसे सजने संवरने की कोई ज़रूरत नहीं है। गुल्लू ने अपनी 100 वापस लिए, कोई तेरी शादी की डेट नहीं फिक्स कर दी है।
तू तो ना चुप ही कर, बेशरम कहीं की।
आय हाय गुड्डी, तू बड़ा कमाल का शर्मा दी है। काश मेरे को भी तेरे जैसा शर्माना आ जाए।
पर पूजा, कभी कभी ना मुझे ये सोच के बहुत डर लगता है कि मेरे या सूर्या के घर वालों ने इस रिश्ते को मंजूरी नहीं दी ना, तो पता नहीं क्या होना है।
गुड्डी, तेरा प्रॉब्लम पता है क्या है? तू ना कभी पॉजिटिव सोचती नहीं है। बी पॉजिटिव यार, पॉजिटिव सोच। देख, तू सूर्या से ना बस मिल, उसे समझने की कोशिश कर। इसी बहाने सूर्या को भी तेरे को अच्छे से समझने का मौका मिलेगा।
हाँ पूजा, तू ठीक कह रही है। ये नतीजा ना अब मुझे रब पर ही छोड़ना पड़ेगा, क्योंकि आखिर में तो वही होता है जो रब को मंजूर होता है। पूजा, मैं कभी कभार सोचती हूँ काश मैं तेरी तरह होती तो कितनी बिंदास है यार।
<laughs> हाँ गुड्डी, इतना मजा आता ना, हम दोनों सहेलियां बिल्कुल एक जैसी होती तो। <laughs> पर गुड्डी, सीम्स ने गुल्लू और सूर्या को मिलाकर तेरा बहुत बड़ा काम कर दिया यार। मैं तो बहुत डर रही थी कि कहीं गुल्लू सूर्या से फिर से हाथापाई ना कर दे,
हाँ पूजा, सीम्स का ये एहसान मैं जिंदगी भर नहीं भूल सकती,
है ना? तो कॉलेज पहुंचते ही सबसे पहले तो सीम्स को thanks बोल दे। आखिर वो तेरी होने वाली बड़ी भाभी जो है। <laughs>
हाँ ना मेरी होने वाली छोटी भाभी। <laughs> सीम्स मुझे मिलेगी ना तो मैं उसको इतना सारा thanks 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 thank you thank you thank you, चुप ही नहीं होंगी।
अरे नहीं नहीं नहीं, छोड़, नहीं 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 नहीं, मेरा सारा मेकअप खराब हो जा रहा है यार, क्या कर रही है तू?
क्या बात है गुल्लू, तूने मुझे ऊपर क्यों बुलाया?
देख गुडडी, मेरी बात ध्यान से सुन। मेरी 100 वापस लेने का मतलब ये नहीं है कि तेरे को खुली छूट मिल गई है कुछ भी करने की। देख, तू ही नहीं, मैं भी, बल्कि हम सब इस घर के संस्कारों से बंधे हुए हैं। हमें कभी भी किसी भी कीमत पर अपनी भावनाओं में बहकर इन संस्कारों के खिलाफ नहीं जाना है। मेरे को गलत मत समझना, लेकिन मैं तब तक ही तेरे साथ हूँ जब तक तू इस घर की मर्यादा का पालन करती है, इस घर के संस्कारों की इज्जत रखती है। और फिलहाल ये बात किसी को भी पता नहीं चलनी चाहिए, नहीं तो बहुत बड़ा स्यापा हो जाना है। तो समझ रही है ना?
लो, मैं तेरे से वादा करती हूँ, मैं इस घर की, इस परिवार की किसी भी मर्यादा को टूटने नहीं दूंगी। जिस संस्कारों से हमारे बड़ों ने हमारे बचपन को सींचा है, उस संस्कारों का मैं दिल से मान रखूंगी। मैं ऐसा कोई कदम नहीं उठाऊंगी जिससे इस खानदान का, मेरे पापा का सर नीचा हो।
Nanhi Si kali meri ladli.
शायद गुडडी तेरी किस्मत में यही लिखा होना है, सो हो गया। चल अब आंसू पोंछ ले, नहीं तो किसी ने देख लिया ना तो बहुत गड़बड़ हो जानी है।
गुड्डी बेटा, पुत्र तो रो रही है। हाँ, तू रो क्यों रही है बेटा, क्या बात है? पुत्र, कल से तेरे पापा भी नोट कर रहे हैं कि कुछ तो बात है, और तेरे को पता है ना, तेरे को परेशान देख के तेरे पापा भी परेशान हो जाते हैं। हाँ
दलजीत चाची, आप भी सुखे चाचू के परेशान होने पर क्यों परेशान हो रही हो? आपको तो पता है ना, बेवजह परेशान होना सुखे चाचू की हॉबी है।
पुत्र, मजाक का भी कोई वक्त होता है, हर वक्त मजाक नहीं किया करते।
अच्छा ये बात है, तो फिर सुनो, मजाक मैं नहीं कर रहा हूं, मजाक कर रही है आपकी ये लाडली बेटी गुड्डी। और नहीं तो क्या। अब कोई इस बेवकूफ से पूछे कि साइंस प्रोजेक्ट में क्या होता है, मुझे क्या पता। अब चाची मुझसे कह रही है कि साइंस प्रोजेक्ट के लिए कोई सब्जेक्ट सजेस्ट कर दे। अरे मैंने जरा सा डांट दिया और लगी आंसू बहाने रोंदड़ी।
गुड्डी पुत्र, तेरे को साइंस प्रोजेक्ट के बारे में पता करना है तो सुरेंद्र वीर जी से बात करना। इस खोते को क्या पता कि साइंस किस चिड़िया का नाम है, हैं?
सुखे चाचू, आपकी ना ये बहुत गलत आदत है, आप खड़े ही खड़े मेरी इज्जत का फलूदा कर देते हो।
ओए, तू मेरी लाडली बिटिया को डांट रहा है, रुला रहा है और मेरे से इज्जत अफजाई की उम्मीद कर रहा है। ये नहीं कि छोटी बहन है उसे प्यार से समझा ले। चल पुत्र आ मेरे साथ, चल चल चल।
सत श्री अकाल वीर जी।
ओए सत श्री अकाल सुखे, आजा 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 आ।
सत श्री अकाल ताया जी।
ओए आजा मेरा सोना पुत्र है।
वीर जी, आपकी बिटिया का साइंस प्रोजेक्ट है और आप कोई मदद ही नहीं कर रहे हो।
हाँ
वीर जी, इससे कोई अच्छा सा सब्जेक्ट सजेस्ट करो ना।
ठीक है पुत्र, तू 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 मुझे एक दो दिन का टाइम दे, मैं तुझे बहुत बढ़िया सब्जेक्ट सजेस्ट करूंगा, ठीक है?
ताया जी, पर आप ना एक दो दिन से ज़्यादा मत लगाना,
ओके ओके,
क्योंकि फिर प्रोजेक्ट तैयार करने में भी एक दो दिन तो लग ही जाने हैं ना।
ठीक है ठीक है।
<laughs> गुड्डी बेटा, अभी वीर जी के एकदम पीछे पड़ जाना है। अच्छा सब्जेक्ट चुनने में नहीं बल्कि प्रोजेक्ट में उनकी पूरी पूरी मदद भी लेनी है। हाँ।
जी पापा।
और गुड्डी बेटा देख, इन छोटी मोटी बातों से परेशान नहीं होते। आगे से कोई भी बात हो ना तो सीधा वीर जी के पास या मेरे पास चली आना, ठीक है पुत्र?
जी पापा।
अरे भाई कहाँ रह गए सब? प्रोफेसर साहब, सुखदेव, तो ये जो बातें तुम कमरे में कर रहे हो ना, ये नाश्ते की टेबल पर भी तो कर सकते हो ना।
हाँ
चलो अब जल्दी से, वरना सबको देर हो जानी है। हाँ
ताई जी डांटो और डांटो आप। आपको पता है मैं ताया जी और पापा को कब से कह रही हूँ कि ब्रेकफास्ट टेबल पे चले जाओ, नहीं तो ताई जी ने बहुत डांटना है। लेकिन मेरी तो कोई सुनता ही नहीं है ना, दोनों भाइयों की गप्पे खत्म ही नहीं होती है।
अच्छा गुड्डी, तू भी ना कुछ कम नहीं है। तेरी गप्पे जब शुरू होती है ना तो बस खत्म ही नहीं होती, चलती जाती है चलती जाती है। चल अब जाके तू भी नाश्ता कर ले।
आप तो मुझे ही डांट रहे हो।
अच्छा पुत्र, अब ना मैं तेरे को प्यार से बोलती हूँ, मैंने ना तेरे पसंदीदा चने की दाल के पराठे बनाए हैं।
चने की दाल?
हाँ।
सच्ची? ताई जी I love you. मैं तो जा रही हूँ।
मर जाने ना, दिन पे दिन शरारती होती जा रही है। अब आप दोनों यहाँ खड़े हैं क्या कर रहे हो? अरे चलो भाई जल्दी से नाश्ते पर, देर हो जाएगी ना फिर मुझे।
जी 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 पर जाए जी।
अच्छा जी। सुखे, जनानी जितनी मर्जी अच्छी हो, लेकिन अगर दिन में आपको एक दो बार डांट ना लेना तो उसको चैन नहीं आता। Wife becomes knife once in a day.
अरे Veer ji, you are so full of life every day. Ji ji पर जी।
चल आओ जी।
Nanhi Si kali meri ladli.
तो भाइयों और बहनों, तुम्हारे लिए आज जो मेरी फ्रेंड सीम्स ने किया है वो तुम्हारे इतिहास में स्वर्ण अक्षरों में लिखा जाना है। तालियां, तालियां। सीम्स ने जो दो दिलों को मिलाने का पुण्य का काम किया है उसके लिए मैं उसकी बहुत शुक्रगुजार हूँ। तालियां। रुको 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 रुको, मुझे और भी कुछ कहना है। मुझे ये कहना है कि सिर्फ thanks से काम नहीं चलेगा। सीम्स ने जो नेक काम किया है, सीम्स को 21 तोपों की सलामी और 26 जनवरी को कोई मेडल शेडल भी दिया जाना चाहिए। तालियां। लेकिन ये बात आप दोनों के बस की नहीं है, ये मैं जानती हूँ। तो मैं ये चाहती हूँ कि आप मेरी फास्ट फ्रेंड सीम्स को एक शानदार जोरदार पार्टी दे दे। बोलो, मंजूर है कि नहीं?
मंजूर है। अब हम हमारी नेता पूजा जी से निवेदन करेंगे कि वो जनता के बीच पधारें और हमारा मार्गदर्शन करें कि हमें पार्टी कहाँ देनी चाहिए।
जी जरूर,
प्लीज।
आइए आइए।
तो फिर अब बता कि हमें सीम्स को किस तरीके की पार्टी देनी चाहिए।
गुड्डी, वो अपना माल रोड पे चमकू ठेले वाला है ना, जो गर्मा गर्म छोले भटूरे बेचता है, उसके पास इसको पार्टी देंगे। कैसा है?
बहुत अच्छा रहेगा।
मैडम जोर जोर से चीख के भाषण दे रही थी कि पार्टी जोरदार होनी चाहिए, शानदार होनी चाहिए,
और सजेस्ट कर रही है चमकू छोले भटूरे वाले का नाम। क्या बात है।
तुम तीनों मेरा मजाक उड़ा रहे हो ना? मेरे को तो लगा था कि चमकू ठेले वाले के गर्मा गर्म छोले भटूरे खा के सीम्स को तो खुश हो जाना है।
पूजा, मैं तो इन दोनों को हंसते देखकर ही खुश हो गई। मेरी पार्टी तो समझ मुझे मिल गई। हाँ पूजा, इनको हंसते देखकर मुझे जो खुशी मिली है वो किसी पार्टी से कम थोड़ी है।
है ना?
हाँ, ये बात तो सही है। तो क्या पार्टी कैंसिल?
बिल्कुल नहीं, पार्टी होगी और शानदार पार्टी होगी, because you two deserve a party.
सच्ची?
हाँ पूजा, सीम्स पूजा ने जो कुछ अपने भाषण में कहा ना, मैं उससे पूरी तरह से सहमत हूँ। तुमने मेरे और गुड्डी के लिए जो कुछ भी किया है ना, उसके लिए मैं तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ। You are a gem of a person seems, and I thank you from the bottom of my heart.
Thank you Seems.
You both are welcome Surya.
मुझे नहीं thank you.
Thanks Pooja, thanks. तुम नहीं होती तो हमारा क्या होता। गुड्डी, गुल्लू से दोस्ती हमारे प्यार की पहली जीत है। इसी तरह हर बाधा को पार करके हमें हमारी मंजिल तक बढ़ते रहना है, है ना?
गुड्डी, अब तो तू खुश है ना?
बहुत खुश। हाय हाय, देख कैसे शर्मा रही है। गुड्डी, पेनी, पेनी, हेलो। तुम्हें पता है यहाँ पे सबकी जोड़ियाँ बन रही है। इस सीम्स की गुल्लू के साथ, इस मिडिल क्लास गुड्डी की तेरे हाई क्लास सूर्या के साथ। पर अब मेरा क्या होगा? मतलब अब तेरा क्या होगा पेनी?
रंग बिखर जाते हैं इसकी एक मुस्कान से घर में, कुछ हो जाए इसे तो सारे डूबे रहे फिकर में। आंखों में उसकी है चमक हर पहर शरारत वाली। Nanhi Si kali meri ladli, Nanhi Si kali meri ladli.
Nanhi Si kali meri ladli.